इस वक्त देश में सबसे ज़्यादा किसी बात की चर्चा है तो वो है G20 समिट जितनी ये समिट खास है उतना ही स्पेशल है इसका वेन्यू दिल्ली के प्रगती मैदान परिस्थित भारत मंदपम जुलाई 2023 में बनकर तयार हुई इस बिल्डिंग में कुल 5 फ्लोर हैं पहले लेवल पर PM लाउंज, बाइलेटरल लाउंज और मीटिंग रूम बने हैं मीटिंग रूम की केपासिटी 600 लोगों की हैं दूसरे लेवल पर G20 समिट होगी इसे VVIP स्टांडर्ट के हिसाब से वोल लीडर्स के लिए ही तयार किया गया है इसमें लीडर्स लाउंज और दो ऑडिटोरियम भी हैं तीसरे फ्लोर पर एक मल्टी परपस और एक प्लानरी हॉल है आर्किटेक्ट संजे सिंग इस फ्लोर की खासियत बताते हैं ये दोनों स्पेसिस जो हैं इनके बीच में जो वाल है वो मूवेबल वाल है एकूस्टिकल मूवेबल वाल है ये वाल हट जाती है तो ये पूरी स्पेस एक स्पेस बन जाती है 7000 के लिए जो सिड्नी के ओपेरा हाउस से भी बड़ी इस ऑडिटोरियम में 6 LED स्क्रीन लगे हैं भारत मंडपम का शौथा फ्लोर बेहत खास है लेवल फोर पे हमारे एक बड़ा इंटरस्टिंग कॉंसेप्ट है जिस की सजावत में पूरे भारत की जलग दिखती है जहां देश के कोने कोने से आर्ट वर्क को जगा दी गई है लेवल वन में हमने कुछ आर्ट पीसिस डिजाइन किये जिनमें इंडिया की जितनी भी बिल्डिंग्स हैं सब में जाली का इस्तमाल बड़ा अच्छा हुआ तो ह मुरादाबाद की ब्रास आर्ट और आगरा की स्टोन वर्क के साथ फ्यूस करके एक यूनिक चीज़ बनाई समिट हॉल में हमारी जितनी भी दिवारे हैं वो सब दिवारे रेट सैंस्टोन की और धौलपूर स्टोल की जालिया है जो बहुत इंडियन है हमने नीचे पूरा हाथ से लोग पेंट करते हैं या गुजरात में जो पेंट करते हैं वो सब पेंटिंग हमने उनसे करवा के फैबरिक पे और उसको सीलिंग का पार्ट बनाया हमारा एक शैंडियर हमने बहुत बड़ा वहाँ शैंडियर बनाया जिसमें साले तीन हजार क्रिस्टल बॉल्स है भारत की संसृति दिखाने के साथ ही भारत मंडबम को मौडन बनाने की कोशिश की गई है जी ट्वेंटी समिट के बाद से ये जगह अलग-अलग एवेंस के लिए इस्तमाल की जाएगी